Shimla जिला के अंतर्गत रोहड़ू टिक्कर के तहत नावर क्षेत्र के गाँव गुजांदली के चार मंजिला मकान में अचानक आग लग गई। हादसा इतना भयानक था कि देखते ही देखते मकान राख के ढेर में तब्दील हो गया। इस आगजनी की वजह से मकान में रह रहे आठ परिवार बेघर हो गए हैं। गनीमत ये रही कि हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। Shimla जिला के अंतर्गत रोहड़ू टिक्कर के तहत नावर में बीती आधी रात गाँव गुंजांदली के आठ भाइयों पर कहर बनकर टूटी। रात 12 बजे के करीब शॉर्ट सर्किट से लगी आग ने देखते ही देखते 20 से अधिक कमरों के चार मंजिला लकड़ी के मकान को राख के ढेर में तब्दील कर दिया। स्थानीय लोगों व पुलिस ने अपने स्तर पर साथ लगते मकानों को आग की भेंट चढ़ने से बचा लिया, लेकिन आठ परिवारों के मकान को नहीं बचा सके। आग लगने की सूचना मिलने के बाद अग्निशमन विभाग की टीम मौके पर पहुँची। गनीमत यह रही कि इस आगजनी में किसी की जान नहीं गई है, लेकिन आठ परिवार कड़कड़ाती ठंड में बेघर हो गए हैं। इस आगजनी में करोड़ों का नुकसान हुआ है। मकान लकड़ी का बना हुआ था। डीएसपी रोहड़ू सुनील नेगी ने आगजनी की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि प्रभावित परिवारों को फौरी राहत के साथ हर संभव सहायता दी जाएगी। वहीं मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इस हादसे को बेहद दुखद बताया। उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन को पीड़ित परिवारों की हर संभव मदद करने के निर्देश दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने सभी से अपील करते हुए कहा कि सर्दी के मौसम में इस तरह की घटनाएँ अक्सर पेश आती हैं, इसीलिए एहतियात बरतें।
और मैंने आज सुबह ही उसकी जानकारी ली, डिप्टी कमिश्नर से मैंने बात की। रोहड़ू क्षेत्र के एक गाँव में, जांदली गाँव शायद मेकल में, हाँ जी, जांदली गाँव, जहाँ आग लगी है और बहुत बड़ी क्षति हुई है मकान, रिहायशी मकानों को। और आ, हमारे लिए ये संतोष का विषय है कि किसी का जीवन उसमें संकट में नहीं, प्रॉपर्टी को बहुत नुकसान हुआ है। ऐसी परिस्थिति में हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को कहा है कि तुरंत जो है राहत के रूप में जो मदद वहाँ पर की जा सकती है प्रभावित परिवारों की, वो सुनिश्चित करें और वहाँ आग के कारणों की भी जो है वो जांच जांच करें और उसके साथ साथ में जो लोग हैं उनको इस सर्दी के मौसम में जो जो भी आवश्यकता होगी उस आवश्यकता को पूर्ण करने में सहयोग दें। इसी प्रकार से मेरे विधानसभा क्षेत्र में भी दो जगह, बाली चौकी में और उसके बाद जंजैहली में भी दो जगह आग लगी। और मैं यही कहना चाहूँगा कि सर्दी के मौसम में ऐसी घटनाएँ बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि सूखी सूखी लकड़ियाँ, सूखी चीज़ें घर के नज़दीक होती हैं, तो बहुत एहतियात बरतने की भी आवश्यकता है। गाँव वालों को भी है, सब लोगों को भी है और प्रशासन भी इस तरह इस तरह से जो तैयार रहे।
Bureau report, city channel, Shimla.